Rita's Pakwan चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज देखिए आप लोग के सामने मैं बने पेश करने जा रही हूँ मालपुआ की रेसिपी, जो यूपी और बिहार के ख़ास ये डिश है। ज़्यादातर ख़ास ख़ास ओकेजन या कोई त्यौहार ये सब में ये बनाई जाती है। ये स्वीट डिश है, बहुत खाने में टेस्टी है, बहुत स्वादिष्ट लगती है। कभी भी ऐसे भी नॉर्मल टाइम में बना सकती है, लेकिन ज़्यादातर लोग ओकेजन या कोई ख़ास त्यौहार में ये बनाते हैं। ये जी मैं देखिए क्या क्या सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी ये मैं आपको दिखा रही हूँ। जिसके लिए मैं ली हूँ आधा किलो मैदा, उसी जस्ट उसी का हाफ चीनी, जो शुगर पाउडर मैं चीनी को पीस ली हूँ। आप चाहिए तो चीनी खड़ी भी चीनी दे सकती है, पिसा हुआ भी चीनी दे सकती है। अढ़ाई सौ चीनी, अगर आप ज़्यादा मीठा खाती है तो थोड़ा आप बढ़ा करके थोड़ा मीठा बढ़ा सकती हैं आप। देखिए चार बड़े चम्मच से मैं नारियल का डस्ट ली हूँ, सूखे नारियल का डस्ट, जिसका नारियल पाउडर भी बोला जाता है। बड़े चम्मच से चार चम्मच से मैं चावल आटा ली हूँ। चावल आटा डालने से मालपुआ जो है बहुत क्रिस्पी बनता है। चार पाँच इलायची का पाउडर, एक चम्मच मोटा सौंफ, इसमें मोटा सौंफ ही देने से ये मालपुआ बहुत अच्छा टेस्टी बनता है। और आधा गरी गोला ली हूँ, जिसे मैं बारीक बारीक महीन महीन काट करके चॉप करके रखी हूँ। और दूध रिक्वायरमेंट के अनुसार, जितना रिक्वायरमेंट होगा उस अनुसार मैं दूध इसमें डालूँगी, जितना मैं बैटर तैयार हो जाए, घोल तैयार हो जाए। बस मैं इसका बैटर अब तैयार करने जा रही हूँ। अब इसको घोल घोलने के लिए मैं बड़ा बर्तन ली हूँ। बड़े बर्तन में देखिए आधा किलो जो मैदा ली थी मैं, वो मैदा को डाल रही हूँ। जितना मैदा उसका हाफ चीनी डालना है। और अढ़ाई सौ ग्राम देखिए चीनी जो शुगर पाउडर बना करके मैं इसमें डाल रही हूँ। अब चार चम्मच मैं चावल आटा ली थी, चावल आटा भी डाल रही हूँ। चावल आटा डालने से यही फ़ायदा होगा कि आपका मालपुआ बहुत क्रिस्पी बनेगा, अंदर से सॉफ्ट बाहर से क्रिस्पी। चार चम्मच मैं कोकोनट पाउडर ली थी, वो कोकोनट पाउडर का मैं डाल दी हूँ, जिसे नारियल चूरा भी बोला जाता है। अब नारियल जो सूखा गड़ी गोला काट करके जो महीन महीन बारीक बारीक चॉप करके रखी थी उसे मैं डालती हूँ। मोटा सौंफ मैं ली थी, जो मालपुआ के ख़ास चीज़ है जिससे फ्लेवर आता है वो डाल, और चार पाँच इलायची का पाउडर डाल करके इसका मैं बैटर तैयार करूँगी। घोल एकदम अच्छी तरह से मिक्स करके मिलाना। और नॉर्मल टेम्परेचर का मैं दूध ली हूँ, जितना रिक्वायरमेंट होगा उतना ही मैं दूध डालूँगी। धीरे धीरे चम्मच के सहायता से घोल को फेंटना है और मिलाना है। जितना रिक्वायरमेंट होगा ज़रूरत उसी अनुसार से मैं इसमें दूध डालूँगी। धीरे धीरे का दूध डालते जाइए और साथ में उसको मिलाना, बस एक ही साइड से चम्मच के सहायता से इसको बढ़िया से मिलाना है।
देखिए धीरे धीरे कर मैं दूध डाल रही हूँ और डाल करके इसको अच्छी तरह से चम्मच के सहायता से मैं चलाऊँगी। 10 से 15 मिनट तक इसको अच्छी तरह से घोल को फेंटना है। जितना ज़्यादा फेंटिएगा उतना ही क्रिस्पी और अच्छा पुआ बनेगा, मालपुआ बनेगा। इसके बाद मैं जो काजू के टुकड़े छोटे छोटे ली थी, वो काजू के टुकड़े में मैं डाल दे रही हूँ। काजू के टुकड़े के डाल अलावा आप कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें काट के डाल सकती हैं, जैसी आपकी इच्छा। और डाल करके इसको एक ही साइड से चम्मच से घोलना है। जितना ज़्यादा आप इसको घोलिएगा, अच्छी तरह से फेंटिएगा, उतना ही ज़्यादा टेस्टी मालपुआ बनेगा। देखिए इसी तरह का घोल तैयार करना है, ना गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला, बिल्कुल इस तरह से बैटर तैयार करना है। अब देखिए मैं कढ़ाई चढ़ा कर घी डाल दी हूँ। ये मालपुआ घी में ही अच्छा लगता है। जब भी बनाइएगा आप तो घी में ही बनाइएगा। अब मैं देखिए घोल को चम्मच के सहायता से एकदम नीचे करके इसको डालना है। एकदम जब भी बनाइएगा नीचे करके इसको डालिएगा, तब आपका गुब्बारा का तरह फूलेगा। अब देखिए एक साइड हो गया, मैं इसको पलट दे रही हूँ और देखिए कितना अच्छा से फूल रहा है। मालपुआ का मतलब है कि तब गुब्बारा की तरह फूलना। जब फूल गया इसका मतलब का घोल बैटर बहुत अच्छे से बना हो, अच्छे से तैयार हुआ है। यही पहचान है मालपुआ का। दबा दबा करके देखो अच्छी तरह इसको ये करना है, एकदम ब्राउन कर हो जाए तब इसको मैं निकालूँ। अब देखिए बिल्कुल ब्राउन हो चुका, अब मैं इसे निकाल दे रही हूँ। अब दूसरा मैं बना कर दिखा रही हूँ और धीरे से चम्मच को नीचे करके इसको घी के पास डालना है। इसी तरह से आप डालिएगा तब आपका मालपुआ बहुत अच्छे तरह से फूलेगा। अब देखिए पलट दी हूँ और इसको ब्राउन कर करके उसी तरह से सेकना बनाना है, उसको फ्राई करना है। देखिए कितना अच्छा फूला है। इस तरह से बहुत सॉफ्ट अंदर से और बाहर से एकदम क्रिस्पी बनेगा आपका। इसी तरह से दबा दबा कर इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। अब देखिए अच्छी तरह से ना बिल्कुल ब्राउन हो चुका। चम्मच को टेढ़ा करके निकालूंगी। अब देखिए मालपुआ बन करके बिल्कुल रेडी है। यूपी और बिहार के खास यह आइटम ये बहुत अच्छे, बहुत स्वादिष्ट लगता है खाने में। देखिए कितना अच्छा, ये कितना स्वादिष्ट लग रहा है। ज़रूर से बना करके आप लोग अपने घर में ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अब तक बेल आइकन नहीं दबाए तो बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। फिर से मैं नई वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्ते।